हमारा बजट हमारा ऑडिट, ये सेगमेंट हमने चालू किया है क्योंकि 7 मार्च से बजट सेशन विधानसभा का शुरू होने जा रहा है। इस सेगमेंट में चौथी कड़ी आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं और उसमें देखिए कि कैसे सरकारी सिस्टम बगैर विजन के काम करता है और आपका, हमारा यानी जनता का करोड़ों रुपए बर्बाद कर देता है। आज हम आपको दिखाएंगे भोपाल के नाकाम BRTS की असल तस्वीर। ये जब बनाया गया था तब पहले से दो बड़े प्रोजेक्ट पर चर्चा चल रही थी। पैसा जनता का था तो अधिकारियों ने फूंक दिए साढ़े चार सौ करोड़ और अब 10 साल में दो जगह इसे तोड़ना पड़ा और बर्बाद हो गया जनता का 74 करोड़ रुपए।
कुछ बड़े और प्रसिद्ध लोगों ने विजन को लेकर अपने ये विचार रखे हैं, भले ही अंग्रेजी में हो लेकिन समझने लायक है। एक बात कॉमन है कि विजन के बगैर एग्जीक्यूशन बेकार है और भोपाल का BRTS प्रोजेक्ट इसकी जिंदा मिसाल है। जब भी कोई प्रोजेक्ट तैयार होता है तो कम से कम 20 से 25 साल के विजन को ध्यान में रखकर तैयार किया जाता है, लेकिन शायद BRTS को लेकर ऐसा हुआ नहीं। इसीलिए BRTS को लेकर एक्सपर्ट्स की राय क्या है, जरा उन्हीं की जुबानी सुनिए।
देखिए, दो शब्दों में मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। Poor execution of a bad concept.
सुना आपने, एक गलत कॉन्सेप्ट का गलत तरीके से क्रियान्वयन, और जमीन पर यह नजर भी आता है। पिछले 10 साल में इस प्रोजेक्ट पर अफसरों ने 74 करोड़ रुपए बर्बाद कर दिए। सिलसिलेवार तरीके से आपको समझाते हैं। BRTS कॉरिडोर 2009 में बनना शुरू हुआ था। शुरुआत में दो सौ सैंतालीस करोड़ रुपए इस पर खर्च किए गए। एक किलोमीटर के कॉरिडोर की लागत थी 12 करोड़ रुपए। अब तक इस पर खर्च हो चुके हैं 450 करोड़ रुपए। 10 सालों में कई एजेंसियों ने मेंटेनेंस के नाम पर 203 करोड़ रुपए खर्च कर दिए हैं। अब 74 करोड़ रुपए कैसे बर्बाद हुए, इसका गणित समझाते हैं। ये वीर सावरकर सेतु से बोर्ड ऑफिस चौराहे तक BRTS कॉरिडोर का 3.6 किलोमीटर का हिस्सा है। अब यहां बनाई गई डेडिकेटेड BRTS लेन में बसें नहीं चलती, बल्कि सामान्य ट्रैफिक के साथ चलती है, और अब ये चल भी नहीं सकती। क्यों? वजह देखिए।
आप देख सकते हैं मेरी एक और ये जो आप देख रहे हैं ये मेट्रो का प्रोजेक्ट है, मेट्रो के पिलर है, यहाँ पर मेट्रो का काम चल रहा है। अब आप सड़क के दूसरी ओर ये जो पिलर देख रहे हैं ये पीडब्ल्यूडी का प्रोजेक्ट है। पीडब्ल्यूडी यहाँ पर एक फ्लाईओवर ब्रिज बना रही है। जिस जगह पर ये पिलर खड़े हैं ये BRTS कॉरिडोर की दूसरी ओर की सड़क थी, यानी ये पिलर खड़े होने से पहले आप वीर सावरकर सेतु से यदि बोर्ड ऑफिस चौराहे जा रहे थे तो आप इसी सड़क का उपयोग कर रहे थे जहां पर अब ये पिलर खड़े हो गए। आप पिलर से लग के ये जो वाहन देख रहे हैं, ये जो कार यहाँ से निकल रही है, बाइक्स निकल रही है, ये वही कॉरिडोर है जो रेड बसों के लिए बनाया गया था।
यानी 3.6 किलोमीटर का हिस्सा पूरी तरह से खत्म हो चुका है। एक किलोमीटर के कॉरिडोर पर 12 करोड़ का खर्च था। उस हिसाब से देखें तो 3.6 किलोमीटर का कॉरिडोर 43 करोड़ में बना और मेंटेनेंस पर खर्च हुआ 23 करोड़, यानी कुल सड़सठ करोड़ रुपए बर्बाद हो चुके हैं। बर्बाद करने के जिम्मेदार अफसर ही है जिनके पास विजन की कमी थी, क्योंकि BRTS 2009 में बनना शुरू हुआ था और उससे पहले 2007 में मेट्रो प्रोजेक्ट की चर्चा शुरू हो गई थी। यह अलग बात है कि मेट्रो कहां से गुजरेगी, किस जगह से गुजरेगी और इसका डिजाइन क्या होगा, यह सब बाद में तय हुआ। लेकिन यह तो तय था कि मेट्रो ट्रेन हवा में तो उड़ नहीं सकती। जाहिर तौर पर उसके लिए कहीं ना कहीं ट्रैक बनना था और वो भी शहर के बीच में से होकर ही बनना था। जब BRTS की बात शुरू हुई तो ये किसी को क्यों नहीं सूझा कि मेट्रो आएगी तो क्या होगा। पैसा बर्बाद करना था सो किया गया। अब दूसरा नमूना बताते हैं। ये लाल घाटी का ओवरब्रिज है जो दो साल पहले बनकर तैयार हुआ है, लेकिन इस ओवरब्रिज का प्रस्ताव तो 2004 में ही बनकर तैयार हो गया था। यहां भी ब्रिज पर एग्जीक्यूशन देरी से शुरू हुआ, लेकिन उससे पहले BRTS का कॉरिडोर बना दिया गया। अब ब्रिज बन गया है तो इसकी वजह से BRTS कॉरिडोर का 500 मीटर का हिस्सा खत्म हो चुका है। 500 मीटर यानी लागत 6 करोड़ रुपए और मेंटेनेंस 1 करोड़ रुपए, यानी कुल 7 करोड़ रुपए। तो इस तरह से बर्बाद हुआ है चौहत्तर करोड़ रुपए। BRTS का मकसद था कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बढ़ावा देना, लोग ज्यादा से ज्यादा इसका इस्तेमाल करेंगे तो सड़कों पर ट्रैफिक का दबाव कम होगा। लेकिन एक्सपर्ट्स की राय में यह कॉन्सेप्ट कभी जमीन पर उतर ही नहीं पाया।
BRTS के टोटल प्लान को भी एक्सिक्यूट नहीं किया है और BRTS तक पहुंचने के लिए जो डिस्टेंसेस चाहिए वो साढ़े चार सौ मीटर से ज़्यादा नहीं होने चाहिए आपके घर से BRTS की दूरी, या कोई सपोर्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम साथ में वर्कआउट करना था जो उनको वहाँ तक ले जाए, तभी वो सक्सेसफुल हो सकता है। तो यहाँ पे तो ये तोड़ेंगे बाद में, और जितना जल्दी तोड़ दें। अब रहा सवाल ये है कि ये दूसरे भी प्लान्स थे, तो ये जितने इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं, स्मार्ट सिटी है, मेट्रो है, BRTS है, या ये जो फ्लाईओवर्स बनाने, ये मास्टर प्लान में तो इंक्लूडेड थे नहीं। तो इसको केवल ट्रांसपोर्ट प्लान को ध्यान में रख करके, जो आइसोलेशन में नहीं रखा जा सकता है, एक टोटलिटी इन टोटलिटी प्लान होता है, उससे ये अलग चीज़ हो रही है, इसलिए ये नहीं होगी सक्सेसफुल।
कि जितने भी देशों में ये सक्सेसफुल है, सफल है, वहाँ पे क्या है कि ये BRTS एक तरह से पूरे में बना है, मतलब पूरा होल जिसे कहते हैं ना, that is started as whole.
और भोपाल या इंदौर इन जगहों में क्या था, it was not, it was not in whole but as a part. Part में मतलब कि एक आपने BRTS रूट बना दिया, एक BRTS रूट अगर बन गया तो उस BRTS रूट पे वहाँ पे जाने वाले तो जा सकते हैं, लेकिन अगर उनको कहीं कोई लेटरल एंट्री करनी है, उतर के कहीं और दूसरी जगह जाना है, तो वहाँ पे फिर से उन्होंने आ, कोई दूसरा ट्रांसपोर्ट का मोड लेना पड़ेगा। अगर किसी के पास कार है तो वो क्यों जाना चाहेगा कि वहाँ तक जाएगा बाई रोड और उसके बाद BRTS के बस में ट्रेवल करके जाएगा, फिर बाद में ऑटो लेगा।
मिसरौद से बैरागढ़ तक बने इस कॉरिडोर का शुरू से विरोध होता रहा। खासतौर पर बैरागढ़ के व्यापारी तो इसका विरोध करते ही रहे।
जब से BRTS बने हैं तब से सैकड़ों एक्सीडेंट हुए हैं और काफ़ी काफ़ी नौजवानों की जान भी गई है। इससे कोई लाभ नहीं है। इसको तत्काल हटाकर जैसे न्यू मार्केट में बीच में डिवाइडर देकर रोड को चौड़ा किया जाए ताकि लोगों को सुविधा हो, व्यापार में भी वृद्धि होगी। जो आए दिन जो एक्सीडेंट हो रहे हैं उनमें भी अंकुश लगेगा।
तत्कालीन कमलनाथ सरकार के समय बैरागढ़ में बने BRTS कॉरिडोर का रिव्यू हुआ था, लेकिन मामला ठंडे बस्ते में चला गया। इधर BRTS की वजह से ऑफिस टाइम के दौरान जाम की स्थिति बनती है। होशंगाबाद रोड और बैरागढ़ में ये रोज की परेशानी है। कई बार सामान्य वाहन भी BRTS कॉरिडोर से होकर गुजरते हैं। ऐसे में इस कॉरिडोर का मतलब नहीं रह जाता, लेकिन इसे जिंदा रखने की अफसर भरसक कोशिश कर रहे हैं। अब इसके मेंटेनेंस पर 26 करोड़ रुपए खर्च करने की तैयारी है। रानी कमलापति स्टेशन से एमपी नगर और रोशनपुरा चौराहे से लेकर कमला पार तक के रूट को नए सिरे से विकसित किया जाएगा। सवाल है कि जिस कॉरिडोर के अस्तित्व को लेकर ही सवाल खड़े हो रहे हैं, उस पर टैक्स पेयर का 26 करोड़ रुपए क्यों खर्च किया जा रहा है?
इस संदर्भ में जब हमने नगर निगम के कमिश्नर से बात करनी चाहिए तो ऑन कैमरा तो हमारी बात उनसे नहीं हो सकी, लेकिन उन्होंने इतना स्पष्ट जरूर कहा है कि BRTS कॉरिडोर को खत्म करने जैसी अभी कोई भी योजना नहीं है।
यानी साफ है कि अफसरों को इस बात से कोई मतलब नहीं कि जनता को इसका फायदा मिलेगा या नहीं। उन्हें तो टैक्स पेयर का पैसा बर्बाद करने से मतलब है और वो कर रहे हैं।
इंदौर का जो BRTS है उसकी भी कोई उपयोगिता नहीं है और इसीलिए हाईकोर्ट में जब इसे लेकर याचिका दायर हुई थी तो हाईकोर्ट ने फैसला दिया था कि जब ट्रैफिक का दबाव हो तो BRTS लेन से भी वाहनों को गुजरने की परमिशन दी जानी चाहिए। अब बताइए कि कई सौ करोड़ रुपए खर्च कर अफसरों ने पब्लिक को दी है तो केवल और केवल परेशानी, और इस परेशानी के लिए पब्लिक का ही करोड़ों रुपए बर्बाद कर दिया गया। कमाल है साहब।
और इसी से जुड़ा हमारा आज का सवाल भी है, करोड़ों रुपए का बजट खर्च करने के बाद भी भोपाल का BRTS सिस्टम पूरी तरह नाकाम रहा है। इसके पीछे आपको क्या लगता है, कौन से कारण है? प्लान अव्यवहारिक है, इम्प्रैक्टिकल है, BRTS में भ्रष्टाचार हुआ है और तीसरा विकल्प है कह नहीं सकती। यह सवाल द सूत्र के mobile app, website, Twitter handle और फेसबुक पेज पर भी मौजूद है। आप अपनी उपस्थिति जरूर दर्ज कराएं, वोट जरूर दें।
द सूत्र की खबरों को देखने के लिए प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर से डाउनलोड करें हमारा ऐप द सूत्र। आप हमारी खबरें TheSootr डॉट कॉम पर भी देख सकते हैं। Social media platforms Twitter, Facebook और इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। साथ ही यूट्यूब पर भी हमें सब्सक्राइब करें। यदि आपकी नहीं हो रही कोई सुनवाई और आपके पास है कोई खबर, तो हमारे व्हाट्सएप नंबर seven double zero double zero two four one four one पर भेजिए और बनिए हमारे सूत्र।